तो दोस्तों आईए जानते हैं सिंग राशी फल 2019 का क्या कहता है? साल 2019 की शिरुवात में शनी धनूराशी, गुरू व्रिश्चिक राशी, राहू 6 मार्च को मिथुन राशी में रहेगा. वही केतू, धनूराशी, गुरू राशी परिवर्तन करके 30 मार्च को धनूराशी और 25 अप्रेल को व्रिश्चिक राशी में गोचर कर रहा है. पांच नवंबर को वापस धनूराशी में गोचर करेगा. ये 10 अप्रेल को वक्री होकर 11 अगस्त को मारगी होगा. शनी 30 अप्रेल को वक्री होकर 18 सितंबर को मारगी होगा तो दोस्तों इसी के आधार पर आपको बताते हैं कैसा रहेगा सिंग राशी वालों का पारिवारिक जीवन शनी की कुद्रिष्टी के कारण आपकी राह मुश्किल हो सकती है पारिवारिक जीवन पर इसका असर पड़ेगा कई तरह से आपके लिए समय मुश्किल है समय समय पर आपके लोगों को और चीजों को आपको सम्हालना होगा खर्च, सेहत, संबंदी, समस्या, पडोसियों के कारण परिशानी उठानी पड़ सकती है परिशान रहने के बावजूद आप कुछ इसमें मदद कर पाएंगे वैवाहिक जीवन की बात करें तो ये साल आपका वैवाहिक जीवन बढ़िया रहेगा जरूरत पढ़ने पर आपका जीवन साथी आपको अच्छे से समझ पाएगा आत्मविश्वास के साथ आगे बढ़ें मार्च के बाद थोड़ी परिशानिया आ सकती हैं लेकिन अपनी कॉमन सेंस से आप उन्हें भी पार कर लेंगे सेहत की बात करें तो पैर, कंधे, नस और हिर्दय संबंधित परिशानिया हो सकती हैं इस वज़े से आप परिशान हो सकते हैं मार्च के बाद और मई 2019 से पहले जादा ध्यान रखने की जरूरत है सही दवाएं और व्यायाम जरूर करें करियर की बात करें तो राहू की दशा और राहू के नक्षत्र में दशा स्वामी हो तो आपको करियर में तेजी से सफलता मिलेगी पंचव भाव आपके करियर में परिशानिया उत्पन कर सकता है वर्तमान नौकरी बदलनी पढ़ सकती है आपके काम में भी बदलाव किया जा सकता है नौकरी में तनाव बढ़ जाएगा व्यापार के लिए ज़ादा अच्छा समय नहीं है आपको अपने प्रयासों का मनचहा फल नहीं मिल पाएगा आपके प्रतिद्वंदियों का आपसे ज़ादा फायदा होगा प्रतिसपरधा के चक्कर में आपको पैसों का नुकसान हो सकता है अपने किसी गलत निर्ने के कारण आपको बाद में पच्ताना पड़ सकता है स्टॉक मार्केट से आपको धन लाब हो सकता है आर्थिक स्थिती बढ़िया रहेगी रियल एस्टेट में निवेश करने से फायदा हो सकता है आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा कोई निवेश गलत हो सकता है लेकिन दूसरी जगों पर किये गए निवेश से इससे नुकसान की भरपाई हो जाएगी इस साल आपकी लव लाइफ बहुत अच्छी रहने वाली है मार्च के महीने के बाद थोड़ा साफधान रहने की जरूरत है इसके बाद आप दोनों के बीच गलत फहमी गुस्से की दिवार खड़ी हो सकती है दोस्तों इस साल आपको किसी उपाई की जरूरत नहीं है लेकिन दिन में दो बार इश्ट देव की आराधना करें बस आपके लिए इतना ही काफी होगा तो दोस्तों ये तो था सिंग राशी फल 2019 का शेयर करें और इंप्रेस करें अपने दोस्तों को कल फिर हाजिर होंगे एक नए वीडियो के साथ करें दोस्तों को